देश में 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर हर एक सियासी दल अपनी चाल चलने लगा है। कल हमने देखा कि मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी प्रत्याशियों की जो सूची जारी की, उसमें कई केंद्रीय मंत्रियों, कई सांसदों को विधानसभा का प्रत्याशी बना दिया। हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है दानिश अंसारी जी, जो कि उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री हैं। दानिश जी, जो आईएनडीआईए गठबंधन वर्सेज एनडीए का ये चुनावी लड़ाई चलने जा रही है, इसमें मध्य प्रदेश में कई सांसदों को प्रत्याशी बना दिया गया है, तो क्या इससे क्या सियासी बदलाव आप देखते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी समाज की सेवा के लक्ष्य के साथ राजनीति करती है। राजनीति करने का हमारा एकमात्र लक्ष्य है कि हम सब मिलके अपने समाज की सेवा करें, अपने भारत को विकास के पथ पे आगे ले जाएं और समाज के हित के लिए जो भी ज़रूरी चीज़ हो वो हम ज़रूर काम करें। निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश के प्रत्याशियों की लिस्ट जारी हुई है, उसमें कई हमारे सांसदगण भी हैं, केंद्रीय मंत्री भी हैं। ये बड़ी खुशी की बात है कि हम सब मिल के एकता के भाव से, विकास के भाव से, तरक्की के सोच के साथ समाज की सेवा करें। यही हमारे भारतीय जनता पार्टी का, हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी का लक्ष्य है।
आईएनडीआईए गठबंधन वर्सेज एनडीए का चुनाव है, अगर हम उत्तर प्रदेश की सियासत की बात करें तो जो मुस्लिम बाहुल्य सीटें हैं उन पे कितनी मजबूती से भारतीय जनता पार्टी लड़ने जा रही है और उन सीटों के लिए आप क्या कैंप करने जा रहे हैं, क्या तैयारियां हैं?
देखिए, उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से हमारी डबल इंजन की मोदी और योगी सरकार ने पूरी ईमानदारी से सबका साथ सबका विकास के नारे पे काम किया, उत्तर प्रदेश के अल्पसंख्यक समाज के, मुस्लिम समाज के तरक्की के लिए जिस तरीके से काम हुए, खासतौर पे पासमानदा समाज को जोड़ने के लिए जिस तरीके से काम हुआ, आज पासमानदा मुस्लिम समाज के अंदर हमारे भारतीय जनता पार्टी के प्रति, हमारी मोदी और योगी सरकार के प्रति एक भरोसा, एक विश्वास है। ये विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी, हमारी मोदी योगी सरकार पासमानदा मुस्लिम मुस्लिम समाज को वोट बैंक के नज़रिए से नहीं, डेवलपमेंट के नज़रिए से देखती है। उनको विकास से जोड़ने का, तरक्की से जोड़ने का, उनको शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा, रोजगार, उद्योग, इन तमाम चीज़ों पे उनको बढ़ावा देने के नियत से हमारी डबल इंजन की सरकार काम कर रही है। और निश्चित तौर पे लोकसभा के चुनाव में पूरे उत्तर प्रदेश से नहीं, पूरे देश के तमाम मुस्लिमों का साथ भाजपा को मिलेगा।
ऐसे में अखिलेश यादव जो सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, वो अक्सर यह कहते देखे जाते हैं कि मुस्लिम समाज के लोगों के साथ भेदभाव हो रहा है। आप कह रहे हैं कि पसमांदा समाज को भारतीय जनता पार्टी बराबर का सम्मान दे रही है, तो ऐसे में अखिलेश यादव जो क्षेत्र में निकल गए, घूम रहे हैं, अल्पसंख्यक बाहुल्य क्षेत्रों में जा रहे हैं, तो सियासी मिजाज जो वहाँ का है वो किधर रुख करेगा?
देखिए, जो इंडिया अलायंस है या जो Samajwadi Party है, इनका एकमात्र एजेंडा है कि किस तरीके से मुस्लिम समाज को गुमराह करके उनका वोट लिया जाए। बड़े दुख की बात है कि इन्होंने मुस्लिम समाज को सिवाय वोट बैंक के और कुछ नहीं समझा। हमेशा मुस्लिम समाज को का वोट लेके उन्हें धोखा देने का काम किसी ने किया तो Samajwadi Party ने, कांग्रेस पार्टी ने किया। आज हमारी देश की मोदी सरकार, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ईमानदारी से मुस्लिम समाज को डेवलपमेंट से जोड़ने का काम कर रही है और आज मुसलमानों का साथ हमारी डबल इंजन सरकार के साथ है।
हमसे बातचीत करने के लिए मौजूद थे उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री दानिश अंसारी, जिनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो है वो मुसलमानों को बराबर सम्मान देने का काम कर रही है। कैमरा पर्सन शैलेंद्र पाठक के साथ दिव्येंदु राय, Bharat Express, लखनऊ।